फिर क्या हुआ इन तीनों का ये तीनों छोटे हो थे दीरे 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 पढ़ते गए पढ़ते गए पढ़ते गए क्या हो गए फिर ये बढ़े हो गए अब बढ़े हो गए तो फिर इनको कहा एड्मिशन मिल गया बिटा कॉलेज में अब अक्सर लोग कॉलेज जाके बिगड जाते हैं, तो ये तीनों शुरुआती टाइम में बढ़िया थे, फूब पढ़ाई करते थे, बट धीरे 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 जो कैलविन भाई सब थे, इनका ध्यान इधर उधर जाने लगा, कहा जाने लगा पिटा, इधर उधर, समझते हो ना, इधर उधर, तो पढ़ाई लिखाई करने के बाद, वक्त आया, फाइनल एक्जाम का, तीनों का एक्जाम हुआ, और तीनों के तीनों मेंसे, सेल्सियस और फैरनाइट, ये दोनों उस एक्जाम में क्या हो गए, और कैलविन भाई सब क्या हो गए, और जब भी कॉलेज खतम होता है, तो हम बोलते हैं कि हम क्या हो गए, ग्रेजुए Punkt, ये हमने डेलि यूनिवरसिटी, ये पढ़ाई जैसे ही खतम करी, और हमारा रेजल्ट आया, तो हम क्या हो गए, ग्रेजुएemit हो गए, हमें ग्रेजुएंट होने के बाद क्या मिलती है, दिगरी मिलती है, तो Celsius और Fahrenheit, दोनों को क्या मिली बेटा दिगरी बट कैलिवन क्या हो गया था तो कैलिवन को कोई डिगरी इसलिए आज बेटा इनकी दोस्ती की दाग दी जाती है और जब भी हम इनकी यूनिट्स के बारे में पढ़ते हैं तो हमेशा डिगरी Celsius लिखते हैं हमेशा डिगरी Fahrenheit लिखते हैं इस कहानी का सच्चाई से कोई लेना देना नहीं है